Hello to my all viewers, welcome to our channel Vanya education tutorial. आज हम हिंदी का टॉपिक कर रहे हैं जो है अशुद्ध भाग का चयन करो यदि वाक्य में कोई त्रुटि है, और यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है को आपने चूज़ करना है। ये आपको हर एग्ज़ाम में आते हैं, जैसे इंग्लिश में कॉमन एरर्स आते हैं वैसे ही हिंदी में भी कॉमन एरर्स आते हैं। तो मैं आज आपको बताती हूँ, ये फर्स्ट एग्जाम्पल है आपके सामने। पुलिस द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, कोई त्रुटि नहीं। पुलिस द्वारा चोरी का माल बरामद, पुलिस ने थोड़ी चोरी की है तो पुलिस द्वारा चोरी जो है ये अशुद्ध भाग है, तो आप इसको क्या करोगे, टिक कर दोगे। वहाँ पे ऑप्शन आएंगे आपको क ख ग घ ड, तो आप क पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। नेक्स्ट है, उसकी अलौकिक योग्यता के कारण सभी लोग उसे मानते हैं, ठीक है। अलौकिक योग्यता की बजाय जो है यहाँ पे होगा असाधारण योग्यता, क्लियर। तो यहाँ पे अलौकिक योग्यता गलत है। नेक्स्ट वन, यद्यपि आप विद्वान हैं तथापि आपको पढ़ते रहना चाहिए। तो यद्यपि आप विद्वान हैं, अगर आप विद्वान हैं तो आपको कॉन्टिन्यूसली पढ़ते रहना चाहिए, ठीक है, निरंतर पढ़ते रहना चाहिए। तो इस वाक्य में कोई भी त्रुटि नहीं है, तो आप यहाँ पे किसको चिन्हित करोगे, कोई त्रुटि नहीं है को चिन्हित करोगे, क्लियर। आपको एग्जाम में क ख ग घ ड फोर ऑप्शंस आते हैं, उसी के अकॉर्डिंगली आएंगे। नेक्स्ट वन है, अब वह पौधा बड़ा विशाल वृक्ष बन गया है, कोई त्रुटि नहीं। तो अब वह पौधा, तो बड़ा और विशाल तो दोनों ही इक्वल है, या तो बड़ा लिखते या विशाल लिखते, तो बड़ा विशाल वृक्ष जो है ये न लिखे अब वह पौधा विशाल वृक्ष बन गया है, तो यहाँ पे त्रुटि है बी वन में। नेक्स्ट is, उसने अपनी सामर्थ्य के अनुरूप सब कुछ किया। तो उसने जितनी उसकी सामर्थ्य शक्ति थी उसके अकॉर्डिंगली सब कुछ किया, तो इसमें कोई त्रुटि नहीं है। नेक्स्ट वन, विनोबा जी कहते हैं भूदान से बढ़कर कोई दान नहीं। तो विनोबा जी कहते हैं की जगह पे क्या आएगा, कहता है, clear. But as a respect हम यहाँ पे कहते हैं भी लिखा सकते हैं, बट यहाँ पे एज आंसर की जो है तो उसमें कहता है दिया है, क्लियर, मतलब एक पर्सन के लिए लगाया है, ठीक है। तो यहाँ पे विनोबा भावे जी कहता है, क्लियर। नेक्स्ट वन है, हमारा संपर्क अनेकों व्यक्तियों से होता रहता है, कोई त्रुटि नहीं। तो हमारा संपर्क जो है अनेकों नहीं होता, अनेक व्यक्तियों के साथ होता है, तो यहाँ पे अनेक व्यक्तियों से रहेगा, तो यानी कि बी वन में गलती है, बी वन में त्रुटि है। नेक्स्ट इज, यहाँ पर एक और लड़की बैठी थी, कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पर का क्या मतलब है, यहाँ एक और लड़की बैठी थी इनफ है, तो इसका मतलब ए वन गलत है। नेक्स्ट इज, क्या आप असली भैंस का दूध पीते हैं। तो यहाँ पे क्या होना था, यहाँ क्या आप असली भैंस, भैंस तो असली होती है, यहाँ पे क्या होना था, क्या आप भैंस का असली दूध पीते हैं? तो यहाँ पे बी वन में गलती है। इस तरीके के एग्जाम्पल्स आपको हर एक एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं। वन टू टू एग्जाम्पल या टू टू थ्री रेशो आप रख सकते हो, इसकी आपको हर एग्जाम में आती है। नेक्स्ट वन है, हत्यारे को मृत्युदंड की सजा मिलना चाहिए, कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पे हत्यारे को मृत्युदंड मिलना चाहिए, मृत्युदंड अपने आप में सजा के इक्वल वर्ड है, तो यहाँ पे हत्यारे को मृत्युदंड मिलना चाहिए ही होना था, तो मृत्युदंड की सजा गलत है। नेक्स्ट इज, आप तो आए पर तुम्हारा भाई नहीं आया, तो तुम्हारा क्यों लगाना है हमने यहाँ पे, आप तो आए पर आपका भाई नहीं आया, करेक्ट होता तो बी वन गलत है। नेक्स्ट वन, यह आवश्यक नहीं है कि गरीब का बेटा आजन्म गरीब ही रहेगा। तो यहाँ पे आजन्म तो आजन्म गरीब ही रहेगा, इक्वल है, ज़रूरत नहीं है आजन्म पर्यंत, तो पर्यंत यहाँ पे क्या है आपका सी वन गलत होगा। नेक्स्ट वन, संघर्ष आपको निरंतर सतत कार्य करने की शक्ति देता है, कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पे निरंतर और सतत जो है ये इक्वल आते हैं, तो इसमें से बी वन गलत है, मतलब या निरंतर कार्य या सतत कार्य ही होना चाहिए। नेक्स्ट वन, शराब छानने की आदत पूरे परिवार को ले डूबती है, कोई त्रुटि नहीं। शराब छानना क्या होता है, शराब पीने की आदत पूरे परिवार को ले डूबती है, तो यहाँ पे ए वन गलत है। नेक्स्ट इज, प्रत्येक देशवासियों को देश की सेवा में तन मन धन अर्पण करना चाहिए। तो यहाँ पे प्रत्येक, हर एक देशवासियों नहीं होता, प्रत्येक देशवासी को, तो ए वन गलत है। नेक्स्ट है, उस मजदूर को शराब पीने की आदत पड़ गई है, ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है? तो यहाँ पे आदत पड़ नहीं गई, लत पड़ गई है, दैट इज़ करेक्ट. तो यहाँ पे आदत पड़ गई है, गलत है। नेक्स्ट इज, तला भुना बासी भोजन मेरे स्वास्थ्य के अनुरूप नहीं है, कोई त्रुटि नहीं। तो स्वास्थ्य के अनुरूप नहीं है, तो यहाँ अनुरूप शब्द जो है वो रूप के लिए लगता है, यहाँ पे लगना था अनुकूल, सी जो है वो गलत है। नेक्स्ट, आगामी पाँच वर्षों में संस्था का लाभ बढ़कर तीन गुना हो जाने की संभावना है। तो हो जाना लिखने की ज़रूरत नहीं थी, होने की संभावना है भी करेक्ट होता, तो यहाँ पे सी वन में आपका एरर आएगा।
अगला है, हड़ताल के कारण शहर की अधिकतर दुकानें बंद रहीं। तो यहाँ पे कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पे क्या आएगा? अधिकतर के स्थान पर अधिकांश दुकानें, ठीक है? अधिकांश में अधिकतर की जगह आएगा अधिकांश, तो बी में एरर है। नेक्स्ट, कल जो आदमी आपने बुलाया था वह आज आ गया है, कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पे जो आपने आदमी कल बुलाया, कल जो आदमी आपने की जगह पे क्या होगा? कल आपने जो आदमी, क्लियर? तो यहाँ पे ए वन में एरर है। नेक्स्ट वन, आज सुबह मैं आपके घर गया था किंतु तुम घर पर नहीं मिले। तो जब आप आपसे ही बात कर रहे हो तो आप उसके बाद तुम थोड़ी बोल दोगे, आप क्या बोलोगे? आप घर पर नहीं मिले। तो यहाँ पे आपका सी वन में एरर है। अगला है, बुरा से बुरा आदमी भी सम्मान चाहता है, कोई त्रुटि नहीं। तो बुरा से बुरा नहीं होता, बुरे से बुरा होता है। तो ए में हमारा एरर है। नेक्स्ट इज, आपकी जानकारी का स्रोत क्या है, कोई त्रुटि नहीं। तो ये सोर्स ही पूछ रहे हैं, तो ये करेक्ट वर्ड है, यहाँ पे सारा सेंटेंस करेक्ट है। नेक्स्ट है, चौराहे पर काफ़ी भीड़ एकत्रित हो गई, कोई त्रुटि नहीं। तो चौराहे पर काफ़ी भीड़ एकत्र हो गई, क्लियर? एकत्रित नहीं, एकत्र हो गई, एकदम से जो चीज़ होती है। तो यहाँ पे सी वन में एरर है। इस जगह की ऐतिहासिकता संदिग्ध है, कोई त्रुटि नहीं। तो बताइए इसमें एरर है या नहीं? इसमें कोई भी एरर नहीं है, क्लियर? तो ये वाक्य बिल्कुल सही है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल में लगे बेल बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much friends.